अगली खबर में बात करते हैं रीवा की, जहां कलेक्टर मनोज पुष्प एवं पुलिस अधीक्षक नवनीत भसीन द्वारा लगातार रीवा जिले में अपराधियों की धरपकड़ को लेकर अभियान चलाया जा रहा है। वारंटी, स्थायी वारंटी, नशीली कफ सिरप, इनामी बदमाश एवं शराब तस्करों पर लगातार कड़ी कार्यवाही, शातिर बदमाशों को एन एस ए की कार्यवाही से अपराधियों में दहशत का माहौल निर्मित है। वहीं अपराध का ग्राफ देखते हुए पुलिस अधीक्षक नवनीत भसीन शहरी थाना प्रभारी को निर्देशित किया है। शहर के गली गली एवं चप्पे चप्पे पर पुलिस का रहेगा फ्लैग मार्च एवं थाना क्षेत्र अंतर्गत वाहन चेकिंग, शराब पीकर वाहन चलाने वाले को एक सौ पचासी की कार्यवाही की। एस पी द्वारा बताया गया है कि हमारा अभियान लगातार जारी रहेगा, अपराधी रीवा शहर में भूमिगत हो जाएंगे।
रीवा शहर में एक फ्लैग मार्च किया गया, जिसमें हमारे साथ करीब लगभग दो सौ बल पुलिस का बल उपस्थित था, जिसमें एस ए एफ, पी टी एस और हमारा जिले बल का बल था। पुलिस अधीक्षक महोदय ने जो है ब्रीफ करके अलग अलग स्थानों पे जहाँ पे जो डार्क प्लेसेस हैं हमारे, उन पे हम लोगों ने अचानक दबिश दे करके और वहाँ पे लोगों के चेकिंग की है और जो इस तरह के अवांछित लोग मिले हैं उनको थाने भिजवाया है। ऐसे पच्चीस लोग हैं जो थाने में अलग अलग थानों में बैठाए गए और उनसे पूछताछ की जा रही है और जो पूछताछ के बाद सामने आएगा उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
सर, कुछ जगह देखा गया कि आ, पुलिस को अचानक देखते ही दौड़ने दौड़ लगाई और भागने लगे इधर उधर, यही करने लगे।
कुछ जो अवांछनीय गतिविधियों में रहते हैं पुलिस को देख करके भागने का प्रयास करते हैं, जिनके पास वहाँ उपस्थित रहने का कोई कारण नहीं है तो वो लोग भागने का प्रयास करते हैं। हमने ऐसी हाकर जोन्स में भी जो लोग अनावश्यक वहाँ खड़े थे, जहाँ फैमिलियाँ जो है कुछ अपना स्नैक्स ले रही थी, वहाँ आसपास ऐसे अवांछनीय लोगों को हमने उठा के थाने में बैठाया, उनसे पूछताछ कर रहे हैं। यदि उनकी उपस्थिति ठीक रहेगी तो हम छोड़ देंगे, अन्यथा पूछताछ के बाद यदि उनका कोई आपराधिक इतिहास रहेगा तो उन पर प्रतिबंधक कार्रवाई करेंगे।